Firozabad चलते हैं, वहाँ से हिमांशु मिश्रा हमारे संवाददाता जुड़ चुके हैं जानकारी लेकर। Firozabad की इस वक्त की तस्वीर किस तरह की दिखाई दे रही है हिमांशु, अगर आसपास की भी तस्वीरें हमारे दर्शकों को आप दिखा पाएँ।
देखिए चित्रा, बिल्कुल मैं आपको दिखाऊँगा कि Firozabad की क्या तस्वीरें, मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो दिखाएँ। यहाँ लंबी लाइन नहीं है, लेकिन लाइन लग चुकी है और लगातार सुबह सात बजे से पहले से इसी तरीके का क्रम जो है वो जारी है और इस क्रम के अंदर लगातार वोटर्स जो है मतदान करने के लिए आ रहे हैं। इस जो पोलिंग बूथ है इस पर लगभग ग्यारह सौ जो है वो वोट्स हैं और यहाँ पर लगातार इसी तरीके का जो माहौल है, इस इतनी ही लाइन जो है वो लगी हुई है। दो पोलिंग बूथ है यहाँ पर और इस तरीके की यहाँ पर लाइन लगी हुई है। Firozabad जो है वो कांच के लिए जाना जाता है, कांच से बनी वस्तुएँ जो है वो Firozabad में बनाई जाती हैं और चूड़ियों के लिए तो Firozabad बहुत ही पॉपुलर है, फेमस है। यहाँ की चूड़ियाँ जो है देश विदेश के अंदर पहनी जाती हैं यहाँ की बनाई हुई। और सबसे बड़ी बात यह है कि Firozabad में दो हज़ार सत्रह के अंदर बीजेपी ने पाँच में से चार विधानसभा सीटों पर अपना कब्जा जमाया था और एक सीट जो है वो Samajwadi Party के पक्ष में गई थी। हरिओम यादव यहाँ से विधायक बने थे, जो मुलायम सिंह यादव के समधी है दूर के। चुनाव से ऐन वक्त पहले हरिओम यादव ने बीजेपी ज्वाइन कर ली, तो ये कहा जा सकता है कि मौजूदा स्थिति के अंदर जो है पाँचों विधायक वो बीजेपी के हैं। अब देखना यह है क्या Samajwadi Party यहां पर कुछ सीटों को अपने पक्ष में कर पाएगी, क्योंकि यहाँ का जो समीकरण है वो बहुत ही अलग है। जातीय समीकरण जो है वो यहाँ पर गैर यादव ओबीसी जातियों का यहाँ पर प्रभाव है।
ठीक है जी,
यादव जाति भी है, मुस्लिम भी है, लेकिन गैर यादव जो ओबीसी जातियाँ हैं वो यहाँ की जीत का बड़ा फैक्टर माना जा सकता है चित्रा।
हाँ,
और इस गैर यादव ओबीसी के अंदर क्या Samajwadi Party यहाँ पर।
ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। Firozabad की चूड़ियों का आपने जिक्र किया है, ये चूड़ियाँ जो होती बहुत नाजुक हैं लेकिन देखती बड़ी खूबसूरत हैं और यकीनन थोड़ी सी भी चोट लगने पर कांच टूट जाता है। उसी तरह से वोटर्स का मिजाज भी होता है, उनका बहुत ख्याल रखना पड़ता है क्योंकि थोड़ी सी ही बात कहीं चुप गई तो वो अपने आप में आ, किस तरफ ऊँट करवट लेगा, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। लेकिन आपको बता दें, इसी Firozabad में जब Akhilesh Yadav ने अपनी तीन चुनावी सभाओं को अलग अलग जगहों पर संबोधित किया था तो कहा गया था कि पोलिंग बूथ पर भूत नाचेंगे बीजेपी के, इस तरह की भी बात उनकी ओर से कहते हुए वो नजर आए थे। लेकिन सीधे रुख करेंगे आशीष श्रीवास्तव औरैया से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आशीष, औरैया का मिजाज, माहौल क्या कहता है? धूप खिली हुई है, वोटर्स क्या बढ़ चढ़कर घरों से बाहर निकल रहे हैं आज मतदान की इस प्रक्रिया का हिस्सा बनने के लिए? तस्वीरें दिखाइए आप।
चित्रा में साफ तौर से आपको बताना चाहूंगा कि औरैया में माहौल पूरी तरीके से गर्म है, चूंकि यहाँ पर सुबह से ही लोग पहुंच रहे हैं और लगातार ऐसे बुजुर्ग हमने देखा पहली बार। आपको तस्वीरों में भी कुछ मैं दिखाने की कोशिश करूंगा कि कुछ लोग यहाँ पर लगातार पहुंच रहे हैं। आपने वोट डाल दिया?
डाल दिया।
आ, क्या मुद्दे थे इस बार?
इस बार मुद्दे तो बढ़िया है, सही है।
सही है जी।
हाँ,
और क्या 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 आपको चाहते हो इस बार, कौन सा नेता चुने?
जैसा है नेता वर्तमान में वैसे ही नेता चुन रहे हैं।
अच्छा, तो आपको साफ बता दूं कि यहाँ पर बीजेपी की तीनों सीटों पर बीजेपी प्रत्याशी उतारे हैं, जिस तरीके से वो जीते थे पिछली बार भी, इस बार लेकिन Samajwadi Party को इसको बचाने के लिए अपना गढ़ कहीं ना औरैया में जिस तरीके से यहाँ पर खड़ा किया है, गुड़िया कठेरिया को खड़ा किया है यहाँ पर और लखन राजपूत को खड़ा किया है बीजेपी ने।
ठीक है आशीष
और साथ साथ सबसे बड़ी बात जो यहाँ पर खड़े हुए बीजेपी से जो रिया शाक्य है, रिया शाक्य के लिए ये बिंदु से काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर उनके पिताजी अभी कुछ समय पहले वो स्वामी प्रसाद मौर्य जी के साथ चले गए थे और कहीं ना कहीं विवाद आया था, उसके बाद बीजेपी ने रिया शाक्य को खड़ा किया है।
जी,
तो ये अपनी सीटें बचाने के लिए बीजेपी इस औरैया में पूरी तरीके से इस समाजवादी गढ़ को कहीं ना कहीं भेदने के लिए लगातार ऐसे प्रत्याशियों को खड़ा किया है जो इस समाजवादी बेल्ट को, जो यादव बेल्ट कही जाती है, उसको भेदने के लिए।
शाक्य और लोध, इन जातियों के जो वोटर्स हैं वो बहुत बड़ा फैक्टर हैं आज जहां जहां वोटिंग हो रही है, क्योंकि गैर यादव ओबीसी वोटरों के सहारे बीजेपी ने कमाल का प्रदर्शन किया था, लेकिन इस बार स्ट्रैटेजी चेंज करते हुए Akhilesh Yadav ने महान दल के साथ गठबंधन कर लिया है और उनके जो मुखिया हैं केशव देव मौर्य, उनको अलग अलग जगहों पर ले जाकर अपने पक्ष में वोटिंग की अपील लगातार उनकी ओर से करवाई जा रही है। मुकाबला यकीनन बेहद दिलचस्प और कड़ा और बड़ा भी देखने को मिल रहा है।